नमस्कार मैं जी शान जावेद आप देख रहे हैं न्यूज नेटवर्क टुड़े का सिटी सेंटर रीवा मेरे साथ देखिए दिन भर रीवा में क्या घटा क्या कुछ हुआ चुहुर फिल्म अबिनेता अली खान गजल गायक भानुपंडित अनीता भट ग्यारा दिशंबर को शिर्कत करेंगे रीवा के कृष्णा राजिकपूर अडिटोरियम में उरान के नाम से आयजित होगा कार्कम शामे गजल फिल्म अबिनेता अली खान गजल की दुनिया के चमकते सितारे भानुपंडित अनीता भट ग्यारा दिशंबर को रीवा के कृष्णा राजिकपूर अडिटोरियम में शामे गजल उरान के नाम से आयजित कार्कम में शिर्कत करेंगे इस बात की जानकारी देते हुए कार्कम के आयुज़क अनामी का शुकला और सिदार सिवातों से हमारी टीम ने कार्कम को लेकर बाच्चीत की उनका साब तोर से कहना था अली खान अमताब बच्चन से लेकर तमाम मसहूर सितारों के साथ काम कर चुके हैं फिल्मी दुनिया का जाना पहचाना चेहरा है वहीं भानु पंडित अनिता भट किसी के मौताज नहीं गजल की दुनिया के चमकते सितारे हैं अभी तक आप जिनको अपने टीवी पर ही देखा करते थे अब आप सामने बैट करें को सुन सकते हैं रीवा की जनता इस मौगे का भरपूर लाव उठाए सुनिये उनका क्या कुछ कहना था मैं इस समय मौजब हूँ एक रीवा में उडाएं सामे गजल के कारकम के आयोज कों के साथ इनसे बात्चीत करूंगा किस तरीके का आयोजन है रीवा में सांस्कृतिक गत्वदियां काफी दिनों से बिखाई नहीं दे रही थी इस तरीके की विधा तो काफी अर्षे बात नजर आ रही है आज बात्चीत इसी को लेकर क्या है कारकम आपका कारकम के बताने के पहले एक शेर में जरूर अर्ज करना चाहूंगा नया चहरा नया लहजा नया मजमून देते हैं गजल पढ़ते हैं हम जब भी जिगर का खून गजल एक ऐसे विधा रही है हमेशा सही कि जब सुनते हैं हम तो एक रूहानिया से उपस्ती हो देवें दिल में उसी रूहानियत को लेते हुए अभिद्यापकार फाउंडेशन एक नहीं तरह की एक कारकम की योजना बढ़ाई है वो है एक खुश्णमा शाम सूफी संगी के नाम उनान कारकम के बाग्रम से जिसमें अभिद्यापकार फाउंडेशन की अभिज अनाम का शुक्लाइज की ये पहल है और 11 दिसंबर को रिश्णा राजकरपुर आल्टोरिय में एक कारकम होगा जिसमें बाहर से महमान भी आ रहे हैं गिजल गाया का रहे हैं फिल्म अ अनीता भट भानु पंडित जैसे बड़े कलाकार यहां पर मौजोद होंगे अनामिका से मैं ये जानने समझने की कोशिश करूंगी ये किस तरीके की इनकी उपलब्दिया जरा इनके बारे में बता ही जिसको आपने बुलाया सबसे पहले तो हम अनीता भट और भानु पंडित जी के बारे में बताते हैं ये सबी बड़े कलाकारों के साथ इनके गाने आते हैं बहुत सारे शो आ रहे हैं इनके अलबम कंटीनियू लाँच होते हैं राखी सावन के साथ इनका भी एक गाना आ रहा है और जो हमारे अली कि दुनिया के दो बले नाम अनीता भट और भानु पंडित ये रोताव सिदार्थ जी आप इसी फेल्ड से जुड़े रहे हैं जिस तरीके का आयोजन है काफी अर्से बाद क्या आपको लगता है कि इससे रीवा में एक नई तरीके की सांस्कृत कारक्रमों की उपलब्दिया में एक माइलिस्टोन सावित हो सकता है निसंद इजात होगा क्योंकि रीवा हमेशा सही साहितिक सांस्कृतिक रूप से जाना जाता रहा है बहुत दिनों से एक ऐसी कोई रिवा को तोरते हुए एक नई दिशा और दशा रीवा के साहितिक शेत्र के इलिए बड़ी किस तरीके से आएं किस तरीके से उनके बैठने का इंतिजाम है इसमें सबसे पहले तो रीवा की जनता का हम स्वागत करते हैं इस कारिक्रम में की वह खुजनुमा साम का हिस्सा बने और यह फ्री एंट्री है इसमें कोई पास नहीं है तो सब ही आ सकते हैं सब की अच्छी गर्टने की विवस्ता है सारे लोग रीवा शहर के तमाम लोग गजल प्रेमी आएं कारकम का लोत पुराएं जो की उडान शामे गजल के नाम से आयो जित होने जा रहा है हम जब कारकम होगा वहां पर जाएंगे और कारकम की उपलब्दियां भी आप तक पहचाने की कोशि झाल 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 झाल